भारत में चुनावी आचार संहिता लागू है। देश के अहम फैसले अब देश की सत्तारूढ़ सरकार नहीं, चुनाव आयोग के निर्देश पर हो रहा है। विपक्ष दावा कर रही है कि केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार के खिलाफ बोलने वाले यूट्यूब चैनल्स को जानबूझकर बैन किया जा रहा है। विपक्ष का कहना है कि केवल उन्हीं चैनलों को निशाना बनाया जा रहा है जिन्होंने केंद्र का समर्थन नहीं किया है। ऐसा ही एक न्यूज चैनल है बोलता हिंदुस्तान। बोलता हिंदुस्तान को बंद कर दिया गया है। कांग्रेस ने इस मुद्दे को चुनाव आयोग के सामने उठाया है। कांग्रेस महासचिव जयराम रमेश ने भी कहा है कि हम चुनाव आयोग से न्यूज चैनल बैन होने के मुद्दे को उठाएंगे। चुनाव के दौरान अभिव्यक्ति की आजादी के साथ समझौता नहीं किया जाएगा। बोलता हिंदुस्तान के फाउंडर हसीन रहमानी और संपादक समर राज ने दावा किया है कि YouTube ने उनका चैनल सूचना प्रसारण मंत्रालय के निर्देश पर बंद किया है, जबकि देश में आचार संहिता लागू है। उन्होंने एक लेटर भी शेयर किया है जिसमें YouTube ने चैनल बंद करने की वजह मंत्रालय का निर्देश बताया है। हेलो, हमें सूचना और प्रसारण मंत्रालय से आपके चैनल को ब्लॉक करने का निर्देश मिला है। आपके चैनल को information technology intermediary guidelines and digital media ethics code rules 2021 के रूल 15 2 और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000 के धारा उनहत्तर ए के तहत ब्लॉक किया जा रहा है। सरकार की तरफ से जो नोटिस मिला है वह गोपनीय है, हम उसे आपसे अभी शेयर नहीं कर सकते हैं। एमआईबी इस यूआरएल पर जल्द ही ऑर्डर जारी कर सकता। आप एमआईबी पर फीडबैक और अपने कंटेंट की संवैधानिकता साबित कर सकते हैं। आप J S P N I hyphen M O E B eight G O V इन पर संपर्क कर सकते हैं। हम यहाँ के स्थानीय कानूनों की वजह से बिना अगले नोटिस के ब्लॉक कर रहे हैं। कुछ ऐसा ही ऑर्डर यूट्यूब चैनल नेशनल दस्तक को मिला है। नेशनल दस्तक ने भी शेयर है। नेशनल दस्तक के संपादक शंभू से हमारे साथियों ने बात करने की कोशिश की, लेकिन उन्होंने जवाब नहीं दिया। बोलता हिंदुस्तान के फाउंडर हसीन रहमानी ने दावा किया कि यूट्यूब चैनल आर्टिकल 19 को भी ऐसा ही एक नोटिस मिला है। उसके संपादक नवीन कुमार से जब हमने संपर्क किया तो उन्होंने कहा कि हमारा मामला कोर्ट में है, इसलिए हम इस पर अभी कुछ विस्तार से नहीं बता सकते। बोलता हिंदुस्तान के फाउंडर हसीन रहमानी ने यूट्यूब चैनल ब्लॉक होने के बाद कहा कि YouTube की ओर से कहा जा रहा है कि उन्हें सूचना प्रसारण मंत्रालय से ब्लॉक करने का निर्देश मिला है। YouTube ने स्पष्ट शब्दों में इसे साफ किया है। हसीन रहमानी ने कहा कि अगर चुनावों की वजह से आदर्श आचार संहिता लागू है तो सूचना प्रसारण मंत्रालय कैसे आदेश जारी कर सकता है। यह आचार संहिता का उल्लंघन है। हमने YouTube के किसी भी कम्युनिटी स्टैंडर्ड का उल्लंघन नहीं किया है। हमारे YouTube पर हजारों वीडियो हैं। हम निष्पक्ष चैनल हैं। हमें सरकार की आलोचना से परहेज नहीं है।
हम सरकार के साथ नहीं है, इस वजह से एक्शन लिया गया है। हमारा आठ साल पुराना चैनल एक आदेश पर डिलीट हो जाता है, हमें कोई नोटिस भी नहीं मिलता। यह पक्षपातपूर्ण रवैया है। हसीन रहमानी ने कहा कि हम इस मुद्दे को लेकर चुनाव आयोग से मिलेंगे। उन्होंने दावा किया, कांग्रेस का एक डेलीगेशन इस मुद्दे को लेकर चुनाव आयोग के पास गया। चुनाव आयोग से जब इस मुद्दे का जिक्र किया गया तो आयोग ने कहा कि मंत्रालय ऐसा आदेश कैसे दे सकता है, हम जांच करेंगे। बोलता हिंदुस्तान के संपादक समर राज ने कहा, अगर YouTube हमारे किसी वीडियो को येलो मार्क करता, हम हटा देते थे। हमारे सारे वीडियोज पर ग्रीन सिग्नल थे। बिना किसी नोटिस के हमारे चैनल को डिलीट कर दिया। हम केंद्र की खामियों को उजागर करते थे, हम हकीकत बताते थे, तो हमारे चैनल को ही डिलीट कर दिया गया। सुप्रीम कोर्ट ने नाम लेकर कुछ चैनलों और एंकरों को लेकर चिंता जताई थी, उन पर कोई एक्शन नहीं हुआ, हमें ही बैन कर दिया गया। समर राज ने कहा, हम खामियों को उजागर करते हैं, हम गलत को गलत कहते हैं। हमारे चैनल को राजनीति की वजह से डिलीट किया गया है, यह पॉलिटिकल एक्शन है। हम वैकल्पिक मीडिया हैं, हर खबर न्यूज चैनल नहीं दिखाता है, हम दिखाते हैं। हमें राजनीति के तहत डिलीट कर दिया गया। बोलता हिंदुस्तान के फाउंडर हसीन रहमानी ने कहा कि वे अपने साथियों के साथ चुनाव आयोग में गुहार लगाने पहुंचेंगे। वे चुनाव आयोग से मंत्रालय और YouTube के इस एक्शन के बारे में शिकायत करेंगे। उनका दावा है कि कांग्रेस उनकी कानूनी मदद करने के लिए तैयार है। सुप्रीम कोर्ट में advocate on record Vishal Arun Mishra से जब हमने सवाल किया कि क्या आचार संहिता लागू होने के दौरान मंत्रालय एक्शन ले सकता है, तो उन्हें सुप्रीम कोर्ट में advocate on record Vishal Arun Mishra से जब हमने सवाल किया कि क्या आचार संहिता लागू होने के दौरान मंत्रालय एक्शन ले सकता है, तो उन्होंने कहा, देश में आचार संहिता लागू होने के बाद कोई भी मंत्रालय ऐसे आदेश नहीं जारी कर सकता है। आचार संहिता के दौरान केंद्रीय मंत्रालयों के पास नीतिगत फैसले लेने के अधिकार नहीं होते। अगर आपातकालीन स्थिति न हो तो बिना चुनाव आयोग की सहमति के ऐसे फैसले नहीं लिए जा सकते हैं। ने कहा, देश में आचार संहिता लागू होने के बाद कोई भी मंत्रालय ऐसे आदेश नहीं जारी कर सकता है। आचार संहिता के दौरान केंद्रीय मंत्रालयों के पास नीतिगत फैसले लेने के अधिकार नहीं होते। अगर आपातकालीन स्थिति न हो तो बिना चुनाव आयोग की सहमति के ऐसे फैसले नहीं लिए जा सकते हैं। केंद्र सरकार फरवरी 2021 में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी रूल्स लेकर आई, जिसमें डिजिटल मीडिया पर नजर रखने के लिए कुछ प्रावधान तय किए गए थे। एक तरह से ये कानून डिजिटल सेंसरशिप पर काम करते हैं। IT एक्ट 2000 की धारा उनहत्तर ए के मुताबिक सरकार ऐसे किसी सूचना को हटा सकती है जिनकी वजह से भारत की संप्रभुता और एकता के लिए खतरा पैदा हो, भारत की सुरक्षा प्रभावित हो, राज्य की सुरक्षा प्रभावित हो रही हो, किसी देश के साथ रिश्तों को प्रभावित करता हो, पब्लिक ऑर्डर के खिलाफ हो। IT rules 2021 की धारा के साथ IT rules 2021 15 दो के तहत एक्शन लिया गया है।
इसके मुताबिक मुताबिक अगर ब्रॉडकास्टिंग कमीशन को लग जाए कि IT एक्ट की धारा उनहत्तर ए को लागू करने की जरूरत है तो सक्षम अधिकारी सूचना प्रसारण मंत्रालय के सचिव के आदेश से किसी पब्लिशर, एजेंसी या सरकार को जहां से डिजिटल माध्यम से जानकारियां शेयर की जाती हों, वहां से हटाने का आदेश जारी कर सकता है, उसे ब्लॉक कर सकता है या रोक सकता है। अभी जिन यूट्यूब चैनलों पर गाज गिरी है, अगर सूचना प्रसारण मंत्रालय की ओर से ऐसे आदेश जारी किए गए हैं तो इन्हीं कानूनों के तहत किए गए हैं। अब ये आदेश वैध हैं या नहीं, इसका निर्णय चुनाव आयोग ही कर सकता है।